तो फ्रेंड्स गूगल शीट की अगली सीरीज में आपका स्वागत है और आज हम आपको बताने वाले हैं कि यूनिक वैल्यू कैसे निकालें। मान लीजिए ये हमारे पास एक डाटा टेबल है और ये डाटा टेबल अभी तो 50 की है, लेकिन इसमें बहुत सारे डाटाज हो सकते हैं आपके पास। तो इसमें यूनिक वैल्यू अगर मुझे जॉब प्रोफाइल की निकालनी है कि कितने जॉब प्रोफाइल है इस कंपनी में, तो हम कैसे निकालेंगे। इसके लिए मैं गूगल शीट में आपको एक सिंगल क्लिक फॉर्मूले से बताना चाहूँगा कि आप कैसे बहुत ही आसान तरीके से इस यूनिक वैल्यू को निकाल सकते हैं। तो उसके लिए हम Unique function का यूज करेंगे और देखेंगे कि कैसे आप कितनी भी बड़ी लिस्ट को यूनिक वैल्यू निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसी वीडियो, इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। तो चलिए friends, let's do start learning. Friends, सबसे पहले गूगल शीट खोल लेना है। गूगल शीट में जो भी डाटा है आपका वो सिलेक्ट कर लेना है, उस शीट पे चले आना है और यहाँ पे हम लिखेंगे जहाँ पे भी मुझे यूनिक वैल्यू चाहिए। मान लीजिए यहाँ चाहिए तो मैं यहाँ इक्वल्स टू लिखूंगा यूनिक, यूनिक आपसे मांगेगा रेंज, रेंज हम सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो, जहां तक डाटा होगा आपका वो आ जाएगा, कॉमा बाय कॉलम। तो इसमें हमें सिर्फ यही लेना है, पूरा डाटा रेंज नहीं ले रहे, पर्टिकुलर कॉलम ही ले रहे हैं। तो इसको हम फिर एक कॉमा दे देंगे और एग्जैक्टली वंस, इसको ब्रैकेट क्लोज और एंटर। तो अभी आप देखेंगे कि हमारे पास जो है ना सिर्फ पांच डिपार्टमेंट है और ये पांच डिपार्टमेंट में पचास एम्प्लॉय, ये हमारा यूनिक डाटा निकल गया। अब चाहे तो हम इसको कॉपी करके पेस्ट वैल्यू कर सकते हैं, कंट्रोल शिफ्ट वी शॉर्ट की है, या फिर राइट क्लिक करके पेस्ट स्पेशल में पेस्ट वैल्यू ओनली कर सकते हैं। अब हम इससे चाहें तो यहाँ पे ड्रॉप डाउन बना सकते हैं। ड्रॉप डाउन कैसे बनाएंगे? ड्रॉप डाउन बनाने के लिए हम डाटा में जाएंगे, डाटा में जाएंगे data validation, add new rule और ड्रॉप डाउन लिस्ट है। तो ड्रॉप डाउन लिस्ट में हम फ्रॉम अ रेंज करेंगे। ड्रॉप डाउन में हम ये रेंज ले लेते हैं और यहाँ कर देंगे ओके। तो यहाँ देखेंगे आप ड्रॉप डाउन्स बन गए हैं और यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। सेम करने के लिए या तो आप इसको ड्रैग कर दीजिए या आपके ड्रॉप डाउन तैयार हो गए। आपका जितना वैल्यू तक लेना है वहां तक ड्रॉप डाउन सिलेक्ट हो गया। तो आप ऐसे ड्रॉप डाउन भी सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अभी एक प्रॉब्लम मैं आपको बताने वाला हूं कि क्या प्रॉब्लम होने वाली है। मान लीजिए यहाँ पे मैंने एक एंट्री डाली और इसमें आईटी फील्ड डाल दिया, तो क्या आईटी की वैल्यू जो हमने यूनिक वैल्यू निकाली थी वहां पे आईटी फील्ड आ जाएगी? तो आप देखेंगे कि यहाँ पे आईटी फील्ड नहीं आई। तो इसको डायनेमिक बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि डायनेमिक बनाने के लिए जो हमने ये यूनिक का फॉर्मूला लगाया था और इसमें हमने सी फिफ्टी वन तक दिया था, तो इसको हम ओनली सी कर देते हैं और उसके बाद एंटर करेंगे। ये देखेंगे कि यहाँ पे आईटी आ गया। अब मान लीजिए यहाँ पे कोई और डिपार्टमेंट मैं डालता हूँ, ऑपरेशंस प्रोजेक्ट, ये मैंने दो और डाल दिए, तो आप देखेंगे कि यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली अपडेट हो गए और यही लिस्ट आपकी यहाँ अपडेट होनी चाहिए। लेकिन हमने इसको भी डायनामिक नहीं बनाया, तो डायनामिक बना सकते हैं। हम करेंगे एडिट पे जाएंगे और यहाँ पे आप देखेंगे कि बाय डिफॉल्ट ना यहाँ डॉलर का साइन लग रहा है, तो इस डॉलर को जो है हम रिमूव कर देंगे। एच टू से रेंज फिक्स करनी है और लास्ट हम फिक्स नहीं करेंगे, तो ओके कर देंगे और apply to all. Apply to all करते ही ये सारी लिस्ट आपकी अपडेट हो जाएगी। तो आप यहाँ देखेंगे कि ड्रॉप डाउन में आईटी और ऑपरेशन भी आ चुका होगा। अगर मैं फिर से यहाँ पे मान लीजिए कोई और एक लिस्ट डाल देता हूँ, इंग्लिश कर देता हूँ, यहाँ कर देता हूँ हिंदी और यहाँ जर्मन, ये मैंने तीन चीज़ें और डाल दी, तो आप देखेंगे कि यहाँ पे भी लिस्ट अपडेट हो गई और यहाँ पे भी ड्रॉप डाउन अपडेट हो गए। तो फ्रेंड्स ये है ना मज़ेदार फंक्शन की आप एक सिंगल फार्मूला, हमने एक सिंगल सेल पे फार्मूला लगाया और ये हमें यूनिक वैल्यू मिलती जाएगी, डायनेमिक हमने इसे कर दिया है। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please do subscribe. Unique value के ऊपर था, अगली वीडियो और इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।